सो हाई गर्ज में आज़कों माइनकाफ्ट की एक नई वीडियो के साथ और आज ये शुड़े मैं आप सुड़ी को बताने जा रहा हूं कि आप कैसे माइन का पॉकेट एडिशन में लेफ्ट हैंड में आइटम्स को होल्ड कर सकते हैं जैसा कि आप वीडियो में देखी सकते हैं यहां पर मैंने अपने लेफ्ट और राइट हैंड में दोनों में आइटम्स होल्ड कर रहे हैं वह भी माइन का पॉकेट एडिशन में अगर आपको भी कुछ ऐसा करना है अपने माइन का पॉकेट एडिशन में तो वीडियो को पु अपना एक वर्ल्ड क्रियेट कर लेना है तो यहां पर मैं एक वर्ल्ड क्रियेट कर लेना है तो यहां पर मैं एक वर्ल्ड क्रियेट कर लेना है तो यहां पर मैं एक वर्ल्ड क्रियेट कर लेता हूं और इसका नाम टीटी रख देता हूं और क्रियेटिव कर लेता हूं आपक में कुछ नहीं है बस आपको world create करने के बाद सिंपले आपको save and quit कर देना है यहां मैंने save and quit किया और अपने minecraft से exit हो जाना है तो यहां में exit तर लेता हूं minecraft को ठीक है यह सब कर लेने के बाद आपको एक app डाउनलोड करना है और उस app के नाम है block topograph topograph यह app आपको play store पे मिल जाएगा या फिर आप description box में जाकर यह आप download कर सकते हैं play store पे इसका नाम है block topograph तो आप यह play store से डाउनलोड कर लें डाउनलोड करने के बाद इसको open करना है और यहां देखे मैंने यहां एक world create किया था TT के नाम से simply आपको इस पे click करना है ठीक है तो यहां में इस पे click करता हूँ click करने के बाद आपको यहां जो arrow दिख रहा है एड़ पे click करना है तो यहां arrow पे click करेंगे तो आपको यहां map दिख जाएगा जो माइनकाफ्ट का वर्ल्ड है जो आपने क्रियेट किया गा उसका मैप दिख जाएगा अब आपको सिंपली लेफ्ट टू राइट स्वाइट करना है यहां देखिए लेफ से राइट स्वाइट जैसे करेंगे तो आपको यहां कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा आपको सिंप आपको आपको एसे इंटरफेस आए जाएंगा मैं आपको दुबारा देखाता हूं यह दिखे AND कितने सारे आपको इसे इंटरफेस आजाएंगे आपको simply off hand यहां search करना है तो यहां में off hand खोजलेता हूँ तो यहां पर यह off hand अब आपको off hand पर click करना है File पर click करना फीर आपको यहां पर झाल रेड फाइल दिगेगी and then red file पर click करना है देखते हैं जैसे click करेंगे आपको यहांपर edit करना है Count में आपको 1 लिखना है और DamLange violations लिखना है और Name पहले मां काफ कचार स्धका मांम समय मांक्राफ लगा है मांक्राफ में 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 capital और आपको d Terrify लकेना है और आपको जो भी back such a नाम लिखना है,只 cloud, transpose में यहाँ अपको diamond pickaxe करना है तो आपको diamond under इसको pickaxe यहां मैं भी torch लिख रहा हूँ, तो आप यहां पर इए torch भी लगा सकते हैं, मैं torch लिखना हूँ तो torch लिजरने के बाद आपको simply saved कर दिना है, saved कर देने के के बाद आपको यहां से इसको हटा देना इस एप को सेफ्ट करने के बाद Simpli App को अब अपना Minecraft open कर लेना है तो यहां मेरा Minecraft open हो रहा है तो Minecraft को open होने देते हैं ओपन होने के बाद Simpli App को क्या करना है आपको उसी वर्ल्ड में चले जाना है तो यहां में फिट से play पे क्लिक करता हूँ यहां पे TT वाले world पे क्लिक करता हूँ और इस world में इंटर हो जाता हूँ सुगज तो मेरा यहां world create हो रहा है तो world को create होने जैना है जैसे world create होगा तो जैसे कि अब दिससे है मेरे character के left hand में torch आ चुका है उस mode का ना में real light mode यह real light mode मैंने already अपने चैनल पर डाल लगी है और इस वीडियो का link आपको description box में मिल जाएगा तो आप real light mode डाउनलोड कर सकते हैं सुगज जहाद के वीडियो में बस इतना ही अगर आप लोगों को यह वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगो तो लाइक करें चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करें मैं मिलता हैं आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई